Shemaroo के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
kismat ki lakiron se।
आज पहला दिन है तेरा और आती ही दादागिरी।
सर मैं कोई दादागिरी नहीं कर रहा। वो तो सर मैं ऐसे कस्टमर से झूठ बोल के धोखा दे के काम नहीं करना चाहता। मुझे लगता है ऐसे धोखा दे के प्रॉफिट करना अच्छी बात नहीं है, आपको भी नहीं करना चाहिए।
सर तो हमेशा ऐसे ही करते हैं और हमें भी यही करने को बोलते हैं। चलो अच्छा है, आज किसी ने आवाज तो उठाई।
ए, बकवास बंद कर। तुझे हमने नौकरी पे रखा है या तूने हमें? अब तू हमें सिखाएगा कि क्लाइंट के साथ कैसे डील किया जाए? अपने आप को बड़ा चौधरी समझ रहा है। अरे औकात देखिए अपनी।
ये हो गया सलाद। सब कुछ हो। ओफो, इन लड़कियों ने प्लेट्स भी नहीं लगाया है। अरे भाई, तुम लड़कियों का इस घर में रहने का कोई फायदा है भी या नहीं? खाली समय बर्बाद करना आता है तुम लोगों को।
आंटी काम ही तो कर रही हूँ ना।
हाँ, पर हमारी मदद तो करती नहीं हो। चलो कुछ काम करो तुम लोग। <clears throat> अरे भाभी, ऋतु आ गए आप लोग। आइए आइए, अंदर आइए। भाभी आप तो हमेशा की तरह समय पे ही आती हैं। आइए देखिए, बहुत कुछ बना है आज।
वाह वाह भाभी, क्या बात है, पूरे 56 भोग बने। हाँ? हम भी बेवकूफ है। आपका निकम्मा अभय, हमारा मतलब है कि आपका बेटा गुणवान बेटा, उसकी पहली बार नौकरी जो लगी है तो इतने पकवान तो बनने ही थे।
वैसे ऋतु, हमारा अभय जब कुछ ठान लेता है ना तो वो करके ही रहता है। अब कल उसे नौकरी चाहिए थी तो आज उसे नौकरी मिल गई। और हमारे हिसाब से इसे गुणवान कहते हैं। हाँ,
हमें डिस्काउंट में ना बस 10,000 की पड़ी।
तनुजा, हमारे आने पे इतना महंगा 10,000 का डिनर सेट लेने की क्या जरूरत थी? हम तो घर के ही हैं, पुराना सेट भी चल जाता।
अरे 10,000? भाभी आपको किसने कह दिया कि ये 10,000 का सेट है और नया है?
भाभी ये कीर्ति नहीं है जो फालतू खर्चा करेंगे, ये तनुजा भाभी है। आपको तो पता है ना इनकी आदतें, रविवार बाजार से लाए होंगे, मुश्किल से 100-150 का होगा।
100-150 का जमाना ना बहुत पहले ही गुजर गया है। 4,000 में हम ये सेट लाए हैं। हाँ
4000 का सेट? भाभी आपने खरीदा 4000 का सेट? हाँ हाँ, श्रद्धा ही लाई होगी अपनी तनख्वाह से। हमारा मतलब है कि अभय की तो अभी अभी नौकरी लगी है, पहला दिन है नौकरी का, तो तनख्वाह इतनी जल्दी थोड़ी ना आती है।
अरे अरे याद आया, रितु आपके पास वो कान वाले डॉक्टर मिस्टर शर्मा का नंबर है क्या?
हाँ भाभी, हमारे पास है ना नंबर। क्या बात है भाभी, आपको सुनाई कम दे रहा है?
अरे नहीं नहीं, हमें नहीं, हम तो आपके लिए कह रहे हैं। लगता है आप भूल गई, कल हमने स्पष्ट शब्दों में कहा था कि जिसको भी हमारे अभय की खुशी से ऐतराज है वो कृपया करके यहाँ ना आए। लगता है आपने ठीक से सुना नहीं।
<laughs> कैसी बातें कर रही है भाभी आप, हमारा लाडला भतीजा है। अरे उसकी खुशी में हमें क्यों तकलीफ होगी, हम तो बहुत खुश हैं, है ना? इतने खुश हैं, इतने खुश हैं कि हम बता ही नहीं सकते। हम तो चाहते हैं कि आपका निकम्मा, नहीं नहीं, आपका लाडला अभय ऐसे ही तरक्की करे, किसी को उसकी नजर ना लगे।
वैसे रितु, नजर लगे उसके दुश्मन को, अभय पे ना माता रानी का आशीर्वाद है। और हम तो जानते हैं आज पहला दिन उसका बहुत ही अच्छा जाएगा। हाँ
सर, इज्जत से बोल रहा हूँ, कॉलर छोड़िए।
इज्जत से बोल रहा हूँ, कॉलर नहीं छोड़ूंगा,
सर मैंने कहा मेरा कॉलर छोड़िए, वरना
वरना क्या कर लेगा?
वरना मैं भूल जाऊंगा कि आप मेरे बॉस हैं।
तू भूले उसके पहले मैं तुझे तेरी औकात याद दिला दूं। दो कौड़ी के आदमी 2 साल से घर पे बैठा था, वो मैंने तुझे नौकरी दी। मेरा एहसान मांगने की बजाय ये कुत्ता हम पे ही भौंक रहा है। 2 सेकेंड नहीं लगेंगे तुझे ऑफिस से बाहर फेंकने में।
अरे आप क्या निकालोगे मुझे नौकरी से? मैं ही आपके जैसे मक्कार धोखेबाज इंसान के साथ काम नहीं करता। हट! अरे धिक्कारता हूं आपकी नौकरी को मैं।
जिस दिन सारा खाना तैयार है उसी दिन हम इंतजार करेंगे। अरे कहाँ रह गए सब लोग, आए क्यों नहीं अब तक?
अरे भाभी, अभय और श्रद्धा दफ्तर से निकल चुके हैं और अभय के पापा ने कहा कि वो भाई साहब के साथ ही आ रहे हैं, बस पहुंचते ही होंगे।
लीजिए, हमारे दोनों भैया 100 साल जिएंगे। नाम लिया और हाजिर।
हाजिर तो होना ही था रितु, इतना बड़ा खुशी का मौका जो है। मुबारक हो तनुजा, बेटे की नौकरी लग गई।
अरे वाह, आज तो खूब पकवान बने भाई, इसी बहाने हमें अच्छा खाना भी मिल जाएगा आज।
अच्छा जी, सबके सामने यूं पत्नी को बदनाम मत करिए। कब से हम सब इस वक्त का इंतजार कर रहे थे। और हाँ, जो हमें सुना रहे हैं उनकी खुशी तो छिप ही नहीं रही है।
बिल्कुल सही कह रही हो तनुजा। वैसे माँ जितनी खुशी तो किसी को हो नहीं सकती, पर ये भी एकदम गदगद हुए जा रहे हैं। शक्ल तो देखो इनकी।
आइए भाई साहब, कितना अच्छा लग रहा है भाई साहब, कितने दिनों बाद पूरा परिवार साथ बैठकर खाना खा रहा है। अगर कीर्ति और वरुण होते तो और भी अच्छा लगता।
अनुज भैया, दिलीप भैया और नैना भाभी का तो ये कब से ही सपना है, मगर उन दोनों को सैर सपाटों से फुर्सत मिले तो ना।
अब वो अभय और श्रद्धा कहाँ रह गए?
अरे हमारे अभय की भी उम्र बहुत लंबी है, नाम लिया और आ गया। अरे बेटा कैसा था तेरा पहला दिन काम का? अच्छा गया सब कुछ कि नहीं? चला पहले यहाँ टिफिन रख और ये बता तूने खाया कि नहीं? चला जा, बैठ जा, आजा आजा बैठ जा। अरे तू थक गया होगा ना? अरे पहला दिन था ना तेरे काम का, देख सारी तेरे पसंद की चीजें बनी है।
भाई दावत के मुख्य अतिथि तो पहुंच गए हैं, भोजन शुरू किया जाए।
मम्मी मुझे भूख नहीं है, मैं बाद में खा लूंगा।
अरे कैसे बाद में खा लोगे? अरे काम की चिंता में खाना पीना मत भूल जाओ, वरना ताकत कहाँ से आएगी तुम्हें काम करने की। हाँ ये हाँ,
बोला ना मुझे नहीं खाना है अभी।
अरे
माँ इतने प्यार से खिला रही है, थोड़ा खा लो ना बेटा।
आज ना हम तुम्हें अपने हाथ से ही खिलाएंगे। ये ले, चल मुंह खोल। अरे खा लेना बेटा, अरे एक निवाला तो ले ले।
अरे अरे क्या जबरदस्ती है, जब मैं बोल रहा हूं मुझे नहीं खाना तो बस नहीं खाना है।
क्या बदतमीजी है ये कोई तरीका है मां से बात करने का? सब लोग अपना काम छोड़कर तुम्हारी खुशी बांटने आए हैं, तुम बदतमीजी कर रहे हो।
अगर ये खुशियां मेरी जॉब की है ना तो रहने दीजिए, कोई नौकरी नहीं है मेरे पास, छोड़ दी मैंने ये नौकरी।
लीजिए, इतनी मुश्किल से पहली बार नौकरी मिली थी, उसमें भी पहले ही दिन में धक्के मार के निकाल दिया बेचारे अभय को। चल कोई नहीं, तुझे पैसों की चिंता करने की क्या जरूरत है। श्रद्धा अच्छा खासा कमाती है, तेरा घर अच्छे से चल जाएगा।
क्या मौका है, क्या बोल रही हो, कुछ समझ में आता है रितु? बोलने से पहले दिमाग का इस्तेमाल कर लिया करो।
भैया आप हमें क्यों डांट रहे हैं? हमने कहाँ कुछ गलत कहा? हम तो सिर्फ उसे यही कह रहे थे कि उसे पैसों की चिंता करने की जरूरत नहीं है। आज एक नौकरी गई तो कल दूसरी मिल जाएगी।
बुआ जी, अभय वैसे ही इतना हर्ट था और आपने ना जले पे नमक छिड़क दिया।
पहले तुम तो ना बड़ों के बीच में बोलना बंद कर दो। भैया हमारा तो कहने का यही मतलब था कि जवान खून है, गुस्से में आके कोई ऐसा वैसा कदम ना उठा दे। हमारा मतलब है कि कैसे कंपनी है ये, पहला दिन था उसका, अरे नया लड़का है, नहीं कर पाया काम तो क्या एक मौका नहीं देंगे? मगर नहीं, फट से पहले दिन निकाल दिया धक्के मार के।
एक मिनट बुआ जी, अभय जी को किसी ने धक्के मारकर नहीं निकाला है, बल्कि ये खुद ये जॉब छोड़कर आए हैं। इनके बॉस बेईमानी से अपने सेल्स बढ़ा रहे थे, जिसके कारण कस्टमर्स को बहुत लॉस हो रहा था। अपने ऑफिस में ये वो पहले इंसान हैं जिन्होंने इसके खिलाफ आवाज उठाई थी।
तो क्या बॉस से ही झगड़ा कर लिया?
बुआ जी, जो आज अभय जी ने किया है ना, अपनी नौकरी की परवाह ना करते हुए सच का साथ दिया है, इसके लिए बहुत हिम्मत चाहिए होती है। हर किसी में नहीं होती है ये हिम्मत, पर इनमें है।
आज मेरे बेटे ने मेरा सर फख्र से ऊंचा कर दिया। जो भी किया है उसने ठीक किया है।
अनुज, अभय को तुम्हारी जरूरत होगी, उससे एक बार बात जरूर कर लेना। हम लोग चलते हैं।
मगर खाना
हम नीचे भिजवा देंगे।
जल्दी भिजवाइए।
श्रद्धा बेटा, एक मिनट जरा आइए, आपसे बात करनी है।
जी ताई जी।
इन्हें क्या बातें करनी है हमारी बहू से? एक तो ऐसी ही अभय परेशान है और ये है कि श्रद्धा से बातों में लग गई है।
दो कोड़ी के आदमी 2 साल से घर पे बैठा था, वो मैंने तुझे नौकरी दी। मेरा एहसान मांगने की बजाय ये कुत्ता हम पे ही भौंक रहा है। 2 सेकेंड नहीं लगेंगे तुझे ऑफिस से बाहर फेंकने में।
तुझे पैसों की चिंता करने की क्या जरूरत है? श्रद्धा अच्छा खासा कमाती है, तेरा घर अच्छे से चल जाएगा।
बेटा, बड़ी खुशी हुई हमें ये देखकर कि अभय के मुश्किल की घड़ी में आप उनके साथ खड़ी रही। किस्मत वालों को ऐसी बहू मिलती है। जीते रहिए। बेटा, आपको रिश्ते जोड़ना भी आता है और निभाना भी। दुख तो इस बात का है कि आपके जितने आधे गुण भी अगर आपकी बहन कीर्ति में होते ना, तो हमारा घर भी संवर जाता।
ताई जी, मैं
अब आज की ही बात देख लीजिए, सुबह से निकले हैं वरुण और कीर्ति, टाइम देख लीजिए, अब तक नहीं आए हैं। अब अपने घर की तरफ भी कुछ जिम्मेदारियां होती हैं या नहीं? अब आप ही समझाइए कीर्ति को।
आप चिंता मत कीजिए ताई जी, वो कीर्ति में थोड़ा बचपना है, पर मैं उससे बात करती हूँ एक बार।
शायद हमारी ही किस्मत खराब है कि हम आप जैसी बहू होने की उम्मीद कीर्ति से रखते हैं।
अरे किस्मत तो हमारी खराब, जो सब हमारे अभय पे नजर लगाने पे तुली है। अरे आरती, तू यहाँ क्यों खड़ी है? जाके मिर्ची लेके आ। हम तो आज ही अभय की नजर उतार के ही रहेंगे।
ताई जी, आप परेशान मत होइए, सब ठीक हो जाएगा। मैं करूंगी कीर्ति से बात।
ये भूख है, ये धुआं का।
हमारे बच्चे को नजर लग गई है, आओ हम तुम्हारी नजर उतारते हैं। हे माता रानी, हर बुरी बला और बुरी नजर से हमारे बच्चे को बचाओ।
मम्मी क्या पागलपन है ये, क्या कर रही हैं आप?
अरे बेटा, तुम चिंता मत करो, हम तुम्हारी तकलीफ समझते हैं। यहाँ तो ना सबको ना तुम्हारी नौकरी पसंद है और ना तुम्हारी सर्वगुण कमाऊ पत्नी। अरे देखो ना, इसीलिए तो नजर लगी है। कितना धुआं निकल रहा है, तुम कितना खांस रहे हो।
मम्मी क्या बोल रही हैं आप? थोड़ी देर चुप रहिए आप बस, मुझे अकेले में रहने दीजिए। आप जाइए यहाँ से प्लीज, जाइए, आप जाइए।
हम अभय की खुशियों की नजर उतार के ही रहेंगे, भले रात कितनी भी काली बीती हो, लेकिन सुबह उजाले वाले ही होगी। हाँ। नमस्ते सक्षम जी।
भाभी हमारी बात मानिए और उठाइए फोन, कीजिए यशवी जी को फोन, बताइए कि उनकी बेटी कितने ड्रामा कर रही है। अब वही उसे समझाएंगे। शर्म लिहाज तो है नहीं, सुबह से निकले हुए हैं आपसे झगड़ा कर कर। अरे कम से कम वक्त ही देख लेते। वो कीर्ति तो है ही लापरवाह, मगर वरुण, उसे तो आपके बारे में सोचना चाहिए था ना।
रितु, आग में घी डालने के अलावा कुछ और करते भी हो तुम?
भैया हम तो,
ऊपर हुआ ड्रामा कम पड़ गया तुम्हें तो यहां भी शुरू हो गई। अरे बच्चों की नई नई शादी हुई है, साथ साथ घूमेंगे फिरेंगे नहीं तो एक दूसरे को समझेंगे कैसे? हमारे वाला जमाना तो अब रहा नहीं।
मगर भैया आप वक्त देखिए कितनी
बस बच्चे नहीं है वो कि देर से आए और डांट दिया। आ जाएंगे। हम अपने कमरे में जा रहे हैं, श्रद्धा बेटी खाना भेज दे तो हमें बुला लेना।
इन सब चक्करों में खा भी नहीं पाए, भूखे हैं हम कब से, और हमें ही डांट दिया भैया ने। अभी बहुत भूख लगी है।
श्रद्धा बेटा,
पापा,
अरे बस बस बेटा, कैसी हो?
मैं अच्छी हूँ पापा। और अचानक इतनी रात को कैसे? मम्मी कहाँ है?
बेटा मम्मी को तुम्हारी नानी के पास जाना पड़ा, तुम्हें तो पता ही उनकी तबीयत का, और कुछ पेपर्स भी साइन करने थे। आ जाएगी जल्दी।
क्या हुआ पापा, आप टेंशन में लग रहे हैं, सब ठीक है?
नहीं बेटा, बस कीर्ति की चिंता होती है। फिर नीचे नैना जी मिली थी, वो काफी नाराज थी उससे, कह रही थी कि रोज वो बाहर चली जाती है और देर तक लौटते हैं वो लोग। रितु जी भी बता रही थी कि अभी तक वो लोग लौटे नहीं है, एक फोन तक नहीं किया।
पापा, हो सकता है वरुण जी की छुट्टी होगी तो इसीलिए वो लोग बाहर गए होंगे।
बेटा क्या रोज कीर्ति इसी तरह करती है?
अब मुझे समझ जाना चाहिए कि उसका ससुराल है, मायका नहीं। उसे ये बचपना छोड़ देना चाहिए अब।
पापा, आप परेशान मत होइए, ये कोई रोज का नहीं है और धीरे धीरे वो भी एडजस्ट कर रही है। अच्छा ठीक है, मैं उससे बात करूंगी।
हाँ बेटा।
अरे सक्षम भाई साहब नमस्ते नमस्ते।
नमस्ते बहन जी।
अरे बेटा पापा घर आए हैं और तुम उन्हें बैठाए भी नहीं हो। हाँ और हाँ भाई साहब, आज आप खा कर ही जाएंगे यहाँ से।
अरे नहीं बहन जी, खाना मैं खा कर आया हूँ।
अरे भाई साहब पर चाय तो पी सकते हैं आप। श्रद्धा बेटा तुम ना पापा के लिए एक अच्छी सी चाय बनाओ। वैसे भी हमने सुना है कि आपको श्रद्धा की हाथ की चाय पसंद है। <laughs> चलो जाओ। भाई साहब आइए ना, बैठते हैं।
आइए।
भाई साहब आप कुछ कहना चाह रहे थे?
भाभी, अब कहने को बचा ही क्या है, पिता को असली तस्वीर बेटी की दिखा ही दी है। अब वही समझाएंगे अपनी बेटी को कि सिर्फ घूमना फिरना ही जिंदगी नहीं होती। लीजिए आ गए दोनों। वैसे आप लोग भी कमाल हैं, घूमने फिरने में इतने व्यस्त हो गए कि आप लोगों को ये भी याद नहीं रहा कि भाभी को एक फोन करके बता दे कि देर से आने वाले। देखिए हमारी भाभी नाराज हो गई है।
सॉरी मम्मी, वो लेट भी इसलिए हो गए क्योंकि आपके लिए शॉपिंग कर रहे थे।
मम्मी जी, वो हमसे ना गलती होती रहती है। हमने ना बहुत प्यार से आपके लिए ये साड़ी चुनी है। I hope आपको पसंद आए और आप हमें माफ कर दें।
वो मम्मी एक्चुअली there भी इसलिए हो गई क्योंकि कीर्ति को कोई साड़ी पसंद ही नहीं आ रही थी। वो कह रही थी कि मम्मी जी के लिए साड़ी ले रहे हैं तो बेस्ट ही होनी चाहिए। बहुत सारी साड़ी रिजेक्ट करने के बाद फाइनली ये पसंद आई तो हम आपके लिए ले आए।
मम्मी चलिए अब बहुत देर हो गई है तो हम भी चेंज कर लेते हैं।
भाभी, ये तो पूरे का पूरा मौसम ही बदल गया।
बहन जी, ये हमारी तरफ से अभय और श्रद्धा के लिए छोटी सी भेंट है। शादी इतनी जल्दी जल्दी में हुई कि कुछ करने का मौका ही नहीं मिला।
अरे भाई साहब ऐसा मत बोलिए, ये सब तो। अरे भाई साहब आप ये हमको काहे दे रहे हैं? अरे ये सब बच्चों का है, तो आप खुद अपने हाथ से ही इसे दे दीजिए, और ये उसी की चीज है तो आप उसे ही दे दीजिए।
पापा, ये आप क्या कर रहे हैं? मैं ये नहीं ले सकती हूँ। भगवान का दिया सब कुछ है इस घर में, मैं ये नहीं लूंगी। और वैसे भी अभय जी को ये पता चलेगा तो वो बहुत नाराज होंगे मुझसे, और उनसे छुपा के मैं ये नहीं ले सकती हूँ।
अब
अरे बेटा, मना मत करो, वैसे भी हम शादी में कुछ कर नहीं पाए। मम्मी पापा की तरफ से आशीर्वाद समझकर ही ले लो।
नहीं पापा, ये।
अरे बेटा, पापा इतने प्यार से तुम्हें दे रहे हैं तो मना करके तुम उनका दिल तोड़ दोगी। अरे इसमें उनका प्यार ही तो छुपा है, मना नहीं करते, ले लो बेटा, ले। अब
मम्मी जी,
ले
जी
ले लो।
बेटा, मुझे उम्मीद है कि इन पैसों से तुम लोग अपनी सारी ज़रूरतें पूरी कर लोगे। और बेटे कम लगे तो बता देना, हिचकिचाना नहीं।
नमस्ते अंकल।
नमस्ते बेटा।
आप प्लीज बैठिए। अंकल ये सब क्या है?
बेटा ये हमारी तरफ से तुम दोनों के लिए छोटा सा तोहफा है। शादी के वक्त में इतनी जल्दी थी कि कुछ कर ही नहीं पाए।
नहीं अंकल, आपने आगे बहुत कुछ किया हमारे लिए, इसकी कोई जरूरत नहीं है।
अरे बेटा, तुम काहे बाप बेटी के बीच में आ रहे हो? हाँ, अरे हर माँ बाप खुशी से अपने बच्चों को चीजें देना चाहते हैं। अगर ये अपनी बेटी को कुछ चीजें दे रहे हैं तो काहे नहीं दे, बताओ तुम। और वैसे भी जब श्रद्धा को कोई दिक्कत नहीं है तो तुझे क्या परेशानी है?
मम्मी जी, मैंने तो साफ कहा कि मुझे।
हम सब समझते हैं, अरे हम भी तो बेटी हैं ना। अगर तुम लेना चाहती हो तो तुम्हें यहाँ कोई नहीं रोकेगा। अरे भाई साहब, आप ही इससे समझाइए ना।
बेटा तुम ये रख लोगी तो हमें बहुत खुशी होगी। अब अच्छा, अब हम चलते हैं।
चलो तुमसे कुछ बात करनी मुझे।
फिर कौन आ गया? अरे इस घर में ना किसी को चैन ही नहीं है, कोई हमें आराम ही नहीं करने देता। क्या? हाय, ए हेलो, ओए क्या कर रही हो तुम यहाँ?
तुम्हारे मुंह से thank you सुनने।
Excuse me,
excuse me नहीं, thank you.
किस खुशी में?
खुशी में नहीं, गम में, क्योंकि तुम्हारी आंखों पे जो वो प्यार और विश्वास का पर्दा लगा है ना, उसे खोलने के लिए।
सोनिया तुम्हारे बकवास के लिए ना हमारे पास बिल्कुल टाइम नहीं है।
ठीक है, पर मैं तो तुम्हें वो बताने आई थी कि ताई जी आज श्रद्धा से तुम्हारी बुराई कर रही थी।
क्या बोल रही थी ताई जी? सोनिया क्या बोल रही थी?
तुम्हें पता है, मुझे तो बहुत बुरा लगा ये सुन के। वो कह रही थी कि कीर्ति में ना श्रद्धा जैसे एक भी गुण नहीं है, और वो तो ये भी कह रही थी कि कीर्ति में श्रद्धा जैसे रिश्तेदारी निभाने और संभालने की तो अक्ल है ही नहीं बिल्कुल भी, ऐसा ताई जी कह रही थी। बाकी सब तो फिर भी ठीक था, लेकिन मैंने देखा कि श्रद्धा तुम्हें सपोर्ट करने के बजाय ताई जी को सपोर्ट कर रही थी। मेरे तो पैरों तले जमीन ही खिसक गई। मन तो किया कि चिल्ला चिल्ला के कहूं कि बहन है यार वो तुम्हारी। और तुम्हें पता है श्रद्धा ने क्या कहा? श्रद्धा ने कहा कि कीर्ति तो हमेशा से ही ऐसी है, बचपना गया ही नहीं है उसके अंदर से, तो उससे क्या ही उम्मीद कर सकते हैं।
हो गई तुम्हारी बकवास या और भी बातें बताने के लिए? नहीं, दीदू ने और भी कुछ बोला होगा ना।
तुम्हारी बहन ना तुम्हारे घर में रह के तुम्हें नीचा दिखाने की कोशिश कर रही है और तुम्हें कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा।
उठो उठो।
सोनिया,
तुम खुद हमारे कमरे से बाहर जाओगी या हम तुम्हें धक्के मार के बाहर निकाले? एक बात याद रखो, तुम हमारे और हमारे बहन के बीच में अपनी टांग अड़ाने की कोशिश मत करना, समझी? Now get out.
भलाई का तो जमाना ही नहीं रहा। पता नहीं किस बात पे हवा में उठ रही है ये लड़की, इसको तो जमीन पे लाना ही पड़ेगा।
आज बहुत खुश होगी तुम अपने पति को फिर से एक बार निकम्मा साबित करके।
क्या कह रहे हैं आप?
और क्या समझूं मैं? एक तो मेरे पास काम नहीं है, लोगों की 500 बातें सुनता हूं, आगे भी सुनूंगा। बची कसर तुमने पूरी कर दी अपने पापा को बुला के यहाँ पैसा लेने के लिए।
नहीं, मेरा विश्वास कीजिए, मुझे नहीं पता पापा यहाँ कैसे आ गए और वो भी पैसे देने के लिए। मैं तो खुद इस बात से हैरान हूँ। मेरा यकीन कीजिए, मैंने उनको नहीं बुलाया है।
अच्छा, तुम्हारे पापा तो अंतर्यामी है ना, इतनी देर से उन्हें याद नहीं आया कि उन्हें शादी का गिफ्ट देना है, पर जैसे ही उनके दामाद की जॉब गई तो उन्हें गिफ्ट देने आ गए। हाँ, 10 लाख का चेक लेके यहाँ आ गए।
प्लीज मेरी बात का यकीन कीजिए, मैंने उन्हें कुछ नहीं बताया है। मेरी तो आज पूरे दिन उनसे बात तक नहीं हुई है।
पूरा दिन तो हमारी चुगलियां करती रहती हो अपने घर वालों से, कब सोई, कब खाया, किसने कितना काम करवाया, लेकिन तुमने ये नहीं बताया कि तुम्हारी पति की जॉब चली गई है। तुम्हारे पापा को सपना आया कि मेरी जॉब चली गई और ये चेक लेकर यहाँ आ गए। तुम्हारी नजर में मैं बहुत बड़ा लूजर होऊंगा ना, जिसकी जॉब एक ही दिन में चली गई। जब से मेरी जिंदगी में तुम आई हो ना, मेरा सुकून चला गया है। सब लोग मुझे ताने मारते हैं, मेरी कमाऊ बीवी जो हो तुम। अरे यार थक गया हूं मैं इस जबरदस्ती की शादी को निभाते निभाते।
देखिए, मैं जानती हूँ इस बात को कि आप इस शादी के लिए तैयार नहीं थे। जो कुछ भी हुआ आपके साथ बहुत गलत हुआ, लेकिन मैं भी इस शादी के लिए तैयार नहीं थी। उस रात जो कुछ भी मेरे साथ हुआ, आपने जरा सा भी सोचा है मुझ पर क्या बीती होगी?
सही कहा तुमने, तुम पे ही सबसे ज्यादा बीती है। कमाऊ वरुण से शादी होने जा रही थी, कहा मेरे जैसे निकम्मे से शादी होगी तुम्हारी। तुम मेरे साथ क्यों हो? निकल जाओ यहां से, निकलो, निकल जाओ यहां से, निकलो। तुमने सुना नहीं मैंने कहा निकलो, अभी के अभी निकलो यहां से।
क्या कर रहे हैं आप? रात का वक्त है, प्लीज इस तरह से तमाशा मत कीजिए।
इतने दिनों से तुमने मेरा तमाशा बनाया था, आज तुम्हारा बनेगा।
मैं कहाँ जाऊंगी बाहर? सब बाहर क्या सोचेंगे? उनके सवालों का मैं क्या जवाब दूंगी?
सबको बोलना तुम्हारे निकम्मे पति ने तुम्हें कमरे से निकाल दिया है।
ये क्या कर रहे हैं आप? अरे ये क्या कर रहे हैं आप? हाँ, ये क्या कर रहे हैं आप? छोड़िए, क्या कर रहे हैं आप? प्लीज छोड़िए, छोड़िए, प्लीज प्लीज छोड़िए, मत तमाशा कीजिए प्लीज।
जब से इस परिवार से रिश्ता जुड़ा ना, मेरा तो जीना हराम हो गया है। छोटी बहन है जो मुझ पर इल्जाम लगाती रहती है, और बड़ी थोड़ी मेरी बेइज्जती करवाती।
ये देखिए हमारा न्यू डिजाइनर ड्रेस, बहुत एक्सपेंसिव है, अच्छा है ना? एक मिनट वरुण जी, सॉरी हमें अर्जेंटली जाना पड़ेगा, बट कीर्ति आपको मिलेगी दोबारा, तब तक हमारा प्यार भरा सायोनारा। आप सॉरी हम थोड़ा बिजी थे। बोलिए।
वो सोनी आई थी क्या? मैंने उसकी आवाज सुनी।
हाँ आई थी हमें दीदू और मम्मी जी के खिलाफ भड़काने के लिए।
क्या उसकी इतनी हिम्मत? मैं अभी उसे।
वरुण जी जब अपनी बकवास उसने शुरू की ना, हमने उसे जमकर सुनाया। आगे से वो हमारे मामले में टांग नहीं डालेगी।
बिल्कुल सही किया तुमने। अब जब सब कुछ ठीक हो रहा है तो मैं नहीं चाहता किसी भी तरह की फालतूगिरी हो।
वही तो, जब ये रोज रोज का ड्रामा खत्म हो तो हम अपना काम शुरू करें।
बिल्कुल सही सोचा है तुमने। तुम कॉलेज जाना शुरू करो और अपनी पढ़ाई पे ध्यान दो, ओके?
वरुण जी कॉलेज नहीं, हमारा सोशल मीडिया का काम। अभी हम वही तो कर रहे थे, आपने देखा नहीं? हमारे वीडियोस ना टॉक टॉक पे बहुत पॉपुलर हैं। अब आप ये मत कहना कि आपको नहीं पता।
मुझे सच में नहीं पता कि तुम इतनी फेमस हो।
अरे आपको अंदाजा भी नहीं है कि हमारे कितने फॉलोअर्स हैं।
वैसे अंदाजा तो है क्योंकि 4 ही दिन में मैं तुम्हारा इतना बड़ा फॉलोअर बन गया है ना?
वरुण जी, कल ना हम वीडियो बनाएंगे और हम ये वाली ड्रेस पहनेंगे, तब आप देखना अपनी स्टार बीवी को। वैसे भी इस घर में ना हर कोई बस दीदू की तारीफ करता है, हमारी तो कोई करता ही नहीं।
ठीक है बाबा, तुम्हारा जो मन करता है तुम वही करो, ओके?
श्रद्धा, ऐसे सामान के साथ बाहर क्यों बैठी हुई हो? अभय ने कमरे से निकाल दिया क्या? उसकी इतनी हिम्मत? तुम ये सब सह क्यों रही हो यार? लड़की हो तो क्या हुआ, कोई सेल्फ रिस्पेक्ट नाम की चीज है कि नहीं? मैं अगर तुम्हारी जगह होती ना तो कब का उसे छोड़कर चली गई होती। श्रद्धा, श्रद्धा मैं बता रही हूँ तुम्हें, छोड़ दो अभय को, चली जाओ, तभी आएगी उसे अकल।
सोनिया, मैं कमरे से बाहर हूं या अंदर? अभय ने मुझे कमरे से बाहर निकाला या नहीं, ये मेरे और अभय यानी कि हम दोनों पति पत्नी के बीच की बात है। और मेरे और अभय के बीच जो भी प्रॉब्लम्स है ना, हम आपस में सुलझा लेंगे। मैं नहीं चाहती हूँ कि कोई पराया आए और इसमें किसी पराये को इंटरफेयर करने की कोई जरूरत नहीं है। तुम अपने कमरे में जाओ, रात बहुत हो चुकी है और इस तरह से किसी के कमरे में या किसी के लाइफ में झांकना अच्छी बात नहीं होती है। तुम जाओ।
इस घर में एक भी पल बर्दाश्त नहीं हो रहा मुझसे। हो गया काम। इसने पापा को सब बता देना और पापा ने मेरी खाल उतार देनी।
ये कोई तरीका नहीं है। उसकी हिम्मत कैसे हुई तुम्हारा सामान बाहर निकालने की? अब तो हद हो गई, अभी देखता हूं उसे।
पापा जी एक मिनट, आप गलत समझ रहे हैं।
आज अभी तुझे कोई नहीं बचा सकता। इसने यहाँ पापा के सामने सब बका, तेरा इस दुनिया से टिकट कटा।
पापा जी इसमें उनकी कोई गलती नहीं है, आप गलत समझ रहे हैं। वो तो मुझे ही ऑफिस का काम करना था तो मैं अपना सामान बाहर लेके आ गई। मुझे लगा कि कहीं इनकी नींद ना खराब हो जाए तो मैं बाहर आ गई काम करने। इसमें उनकी कोई गलती नहीं है।
तो ये बैग?
इसमें तो मेरे कुछ ऑफिस के फाइल्स और मेरे डिजाइन्स हैं।
बेटा तू सच कह रही है ना? तुम्हें घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं।
नहीं पापा जी, आप चिंता मत कीजिए, मैं ठीक हूँ, बिल्कुल भी परेशान मत होइए।
ठीक है, जल्दी से काम खत्म करो और जल्दी सोया करो। इतनी लेट सोना सेहत के लिए अच्छा नहीं है बेटा।
एक तो मेरे पास काम नहीं है, लोगों की 500 बातें सुनता हूँ, आगे भी सुनूंगा। बची कसर तुमने पूरी कर दी अपने पापा को बुला के यहाँ पैसा लेने के लिए। कमाऊ वरुण से शादी होने जा रही थी, कहा मेरे जैसे निकम्मे से शादी होगी तुम्हारी। श्रद्धा कहाँ गई होगी? कल तो बच गया, आज श्रद्धा का बैग किसी ने बाहर देख लिया तो बवाल हो जाएगा। चल के देखता हूँ।
हॉल में भी नहीं है श्रद्धा, छत पे भी नहीं है, तो कहीं किचन में। तो तुम बैठ के यहाँ टाइम पास कर रही हो, चाय अभी बाहर आ जाती।
छोड़ दो मुझे, मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो, मुझे जाने दो। सब मेरा वेट कर रहे हैं। प्लीज प्लीज मुझे जाने दो, प्लीज प्लीज मुझे जाने।
तुम ठीक हो?
हाँ।
अरे श्रद्धा संभल के, मैं पकड़ लेता हूँ, तुम गिरा दोगी। तुम्हें तो बुखार है, लाओ मुझे दे दो।
नहीं नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। शायद वो थकान की वजह से हो गया होगा। मैं चाय देकर आती हूँ।
ओहो भाभी, अगर हम झूठ बोले तो हमें कौआ काटे। आज तो आप गजबे लग रही है, मानना पड़ेगा आपकी बहू की पसंद को। क्या बात है, सूरज आज कहाँ से निकला? सुबह सुबह तनु भाभी के दर्शन जो हो गए।
तनुजा, तुम सुबह सुबह यहाँ नीचे कैसे?
अरे भाभी, खबर ही ऐसी है कि हमने सोचा कि हम खुद आके दे दे।
अभय को फिर से नौकरी मिल गई। <laughs> हमारा मतलब है कि उस दिन आप कह रही थी ना कि बहुत बड़ी खुशखबरी है, खुद ही सुनाने चली आई थी, तो हमें लगा इस बार भी वही खुशखबरी होगी।
वैसे ऋतु, अभय को ना नौकरी नहीं मिली है। ऐसा है कि अब अभय लोगों को नौकरी देगा। अरे हमारा अभय बिजनेस करेगा, बिजनेस। अरे भाभी क्या हो गया, आपके होश कहाँ उड़ गए? वैसे भाभी, श्रद्धा के घर वाले लोग ना बहुत ही अच्छे हैं। अरे सक्षम भाई साहब खुद घर आए थे और 10 लाख का चेक श्रद्धा और अभय को देके चले गए, शादी के तोहफे के तौर पे। हाँ।
हमें तो लग रहा था कि धमाके के लिए सुतली बॉम्ब सिर्फ हमारे पास है, पर तनुजा भाभी ने तो बहुत बड़ा बॉम्ब फोड़कर डबल धमाका कर दिया सही मौके पे।
अरे भाभी, क्या हो गया? कल तक तो आप बहुत परेशान थी अभय के लिए, और अब जब खुश होना चाहिए तो लग रहा है जैसे आपके मुंह पे ताला लग गया हो।
<laughs> तनुजा, ताला लगे हमारे दुश्मनों के मुंह पे। वो क्या है ना, अभय को तो पैसों की जरूरत है, नौकरी नहीं है ना उसके पास। लेकिन वरुण के पास तो नौकरी है, वो हर महीने 2 लाख रुपए कमाते हैं। और देखिए ना, कल ही वरुण और कीर्ति हमारे लिए ये साड़ी लेकर आए हैं।
और नहीं तो क्या, बच्चों ने शॉपिंग की और देखिए भाभी के लिए इतनी प्यारी साड़ी लेकर आए हैं।
ओहो, ये वाली, मानना पड़ेगा भाभी, आपकी बहू की पसंद तो गजब है। हाँ, कितनी सुंदर साड़ी है, और ये पल्लू तो देखिए कितना अलग है। वाह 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 भाभी, आपकी बहू की नजर तो सच में पार की है। अरे छेद है पल्लू में।
वही हम सोचे कि कीर्ति अपने अलावा किसी और के बारे में कैसे सोचने लगी। भाभी बहुत बड़ा छेद है साड़ी में।
अब भाभी, हमको लगता है ना कि आपकी बहू छांट छांट कर सबसे सस्ता माल, हमारा मतलब है सबसे सस्ती साड़ी सेल में खास आपके लिए लेके आई है। हाँ, अब भाभी अच्छा सुनिए, हम जाते हैं क्योंकि श्रद्धा ना हमारे लिए कुछ चटपटा बनाने वाली है, ठीक है? <laughs>
जाइए जाइए भाभी, असली मसाला तो यहाँ हमें देखने को मिलेगा।
ये क्या किया आपने?
बहुत प्यार से और कई सारी साड़ियां रिजेक्ट करके ये साड़ी लाई है आप अपनी सास के लिए।
हुआ क्या है? आप ऐसी बातें क्यों कर रहे हो? सच में कीर्ति बहुत प्यार से लेकर आई आपके लिए साड़ी।
तो मतलब कीर्ति का प्यार भी इस साड़ी की तरह बिना किसी काम का और खराब निकला, क्योंकि इतनी सारी साड़ियों में से जो कीर्ति ने हमारे लिए साड़ी चुनी है उसके पल्लू में छेद है। ये देखिए, सबसे बेहतरीन साड़ी लाई थी ना आप हमारे लिए, ये है आपका बेहतरीन। सस्ते दामों में सेल में सास को खुश करने के लिए कुछ मिल जाए तो बेहतरीन ही होगा ना।
मम्मी जी, हम क्यों करेंगे ऐसा? हम क्यों लाएंगे आपके लिए छेद वाली साड़ी? हमने तो सोचा था गिफ्ट देंगे तो आपकी नाराजगी दूर हो जाएगी।
आप साड़ी लाई हैं हमारे लिए, हमारे बेटे के पैसों से खरीद कर लाई हैं और आप कह रही हैं कि आप साड़ी लाई हैं हमारे लिए। अगर इतना ही प्यार है ना तो ये आपकी साड़ी हम ले लेते हैं। वाह, 12,000 सास के लिए घटिया और खराब माल और खुद के लिए इतने महंगे कपड़े। नहीं चाहिए हमें आपकी कोई भीख।
हमारे गिफ्ट को आप भीख कह रही हैं मम्मी जी? ठीक, तो हम भी आपको बता दें कि भीख नहीं, आपकी जलन है। आपको तकलीफ होती है ना कि आपका बेटा हमें शॉपिंग कराता है, बांट नहीं पा रही है ना आप अपने बेटे को। आपको हमारी खुशियों से प्रॉब्लम है।
दिमाग खराब हो गया है आपका। आपके पति वो आज बने हैं, लेकिन हमने उनको पैदा किया है, बेटे हैं वो हमारे। जब भी जो भी चाहिए ना हक से मांग सकते हैं हम। कि आप ये भूल रही हैं कि हमारे पति हैं और आप अभी जहां खड़ी है ना वो हमारी छत के नीचे खड़ी है।
ये सब क्या बातें हो रही? मम्मी आप जाने दीजिए ना, इतनी सी बात का बतंगड़ क्यों बना रहे? अरे कीर्ति ने सच में नहीं देखा होगा कि साड़ी में छेद है।
कीर्ति ने नहीं देखा होगा उसका तो पता नहीं, लेकिन आपकी आंखों पे कीर्ति के नाम की पट्टी जरूर बंध गई है। मुझे तो वो दिन जिस दिन आपकी और कीर्ति की शादी हुई थी किसी श्राप से कम नहीं लग रहा।
पता नहीं कौन सी मनहूस घड़ी थी जब हमने आप दोनों की शादी के लिए हाँ कर दी थी।
इसमें क्या है भैया?
खोल के देख ले।
हाँ, भटूरे,
छोले।
क्या चल रहा है यहाँ? क्या है ये सब?
खाना और क्या।
अरे ये तो हमें भी दिख रहा है। श्रद्धा, हमने तुमसे कहा था कि अपनी बहन जैसा मत बनना, और तुमने वही किया। अरे हमने तुमसे कहा था खाना बनाने और तुमने बाहर से खाना मंगा लिया। वाह।
नहीं मम्मी जी, मुझे तो पता भी नहीं है इसके बारे में।
हाँ, कोई जरूरत नहीं है, कुछ भी बोल रही हो तुम हमें।
अरे मम्मी शांत हो जाओ, कभी दूसरों की बात भी सुन लिया करो। मैं लेकर आया हूँ खाना, मुझसे बात करो। अरे श्रद्धा को तो पता भी नहीं है कि बाहर से खाना लेकर आया हूँ। मैंने आपकी बात सुन ली थी कि आपको चटपटा खाने का मन कर रहा था, इसलिए आपके लिए बाहर से खाना लेकर आया।
अरे अभय बेटा, तुमको पता है बाहर का खाना ना हमें ना तुम्हारे पापा को हजम होता है, तो फिर काहे तुम ये सब?
मम्मी प्लीज ये ड्रामा बंद करो आप। पहली बार बाहर से खाना आया घर।
पर भैया जब से श्रद्धा भाभी घर में आई है तब से ना बाहर का खाना खाने की आदत बिल्कुल छूट गई है। अब देखो ना ये भटूरे, कितना ऑयल है इसमें।
और ये छोले भी देखो, इसमें तो बहुत ऑयल है, मैं तो नहीं खाने वाली ये। मैं तो घर का खाना खाऊंगी।
भाभी आप मेरे लिए कुछ बना दो ना प्लीज।
क्यों, तेरे हाथ में मेहंदी लगी है, खुद जाकर क्यों नहीं बना लेती?
नहीं, मैं बना देती हूँ।
मम्मी इसको कुछ सिखाते क्यों नहीं हो? इसका हाल ना कीर्ति वाला हो रहा है, पूरा दिन घर बैठ के बस टाइम पास करती है। तू गई नहीं अभी तक? आज मैं भी तेरे हाथ की बनी रोटी सब्जी ही खाऊंगा।
अरे अभय, जब श्रद्धा है तो फिर आरती।
जरूरत से ज्यादा किसी का एहसान मत लो और किसी पे इतना भी डिपेंड मत रहो कि उससे लगे कि उसके बिना घर चल ही नहीं सकता। तू गई नहीं अभी तक?
देख रहे हो आप भैया कितने बदल गए।
वाह भाई, बड़ा नया तरीका है बीवी की मदद करने का। बाय।
अरे श्रद्धा, संभल के, मैं पकड़ लेता हूँ, तुम गिरा दोगी। तू गई नहीं अभी तक? आज मैं भी तेरे हाथ की बनी रोटी सब्जी खाऊंगा।
Thank you अभय.
पता नहीं कौन सी मनहूस घड़ी थी जब हमने आप दोनों की शादी के लिए हाँ कर दी थी।
आपने कहा था कि आप हमें कभी भी दुखी नहीं देख सकते। यहाँ हम दुखी भी और गुस्से में भी खड़े, पर आपको तो अपने बाल सेट करने से फुर्सत ही नहीं है।
मेरी स्वीट हो, इतने गुस्से में क्यों है? देखो तुम्हारी हर प्रॉब्लम मेरी प्रॉब्लम है। अगर कोई परेशानी है तो बताओ ना। तुम तो जानते हो आज मेरी बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग है, बस उसी की टेंशन में था।
आपकी मीटिंग की टेंशन सीरियस टेंशन है या हम?
अरे बाबा, तुम मेरी टेंशन थोड़ी, तुम तो मेरा प्यार हो। और इसीलिए तो मैं इतनी मेहनत करता हूँ ताकि अपनी मिस वर्ल्ड को खुश रख सकूं, शॉपिंग करवा सकूं। तुम मेरी जिम्मेदारी हो ना।
अगर आपको हमारी खुशियों की इतनी टेंशन होती ना तो आप कुछ तो कहते जब आपकी मम्मी हमें इतनी जली कटी सुनाकर गई।
अरे मैंने बोला तो था, मैंने मम्मी को समझाने की पूरी कोशिश की थी।
तो आपके हिसाब से उसे अपने स्वीटियों के पक्ष में बोलना कहते हैं? सॉरी वरुण जी, पर हमें नहीं लगता कि आपने जरा भी कोशिश की अपनी मम्मी को समझाने की। या शायद आपको भी यही लगता है कि वो डिफेक्टिव साड़ी हमने जानबूझ के मम्मी जी को दी है ना?
कीर्ति, कैसी बातें कर रही हो? मुझे तुम पे पूरा भरोसा है। मैं जानता हूँ तुमने ये सब जानबूझ के नहीं किया है।
ठीक है, अगर आपको ऐसा लगता है ना तो कहिए अपनी मम्मी जी को आके हमें सॉरी बोले, हमसे माफी मांगे।
क्या स्वीटू, वो मेरी मम्मी है, मैं उन्हें ऐसे कैसे बोल सकता हूँ?
हाँ तो क्या हो गया, गलती उन्होंने की है ना तो माफी मांगनी चाहिए। वैसे भी जैसे उन्होंने हमसे बात की उतने बुरे से बिहेव तो दीदू की सासू माँ भी नहीं करती उनके साथ। मम्मी जी को तो सॉरी बोलनी पड़ेगी।
कैसे कर लेती हो तुम इतना ड्रामा? हाँ हाँ, यही रोनी शक्ल बना के तुम हमारे अभय को बहला फुसला लेती होगी, है ना?
मम्मी जी, मुझे तो पता भी नहीं था इस बारे में।
ओहो, इतना मासूम बनने की जरूरत नहीं है। अरे अभय को तुम बेवकूफ बना सकती हो पर हमको नहीं।
मम्मी जी, मुझे नहीं पता था इस बारे में।
हाँ तो अब पता चल गया ना। अरे हमने बहुत ही मुश्किल से इस घर को संभाला है और यहाँ हर चीज का एक तरीका है और कोई भी इस तरीके को बिगाड़ नहीं सकता, चाहे कुछ भी हो जाए। और इस घर में खुले हाथ से खर्च बिल्कुल नहीं होगा, इस बात को तुम अच्छी तरह समझ लो।
जी।
चलो हटो, हमें हाथ धोना है। इन दोनों बहनों ने ना जीना दुश्वार कर दिया, मतलब रोज है तमाशे।
इससे तमाशा और बढ़ेगा, कुछ सुलझेगा नहीं। स्वीट हो, मम्मी ने गुस्से में बोल दिया होगा, उनका इरादा तुम्हें हर्ट करने का नहीं था। और फिर बड़े छोटों से माफी मांगे ये अच्छा नहीं लगता, ये तो उनकी बेइज्जती करना हो गया।
और बड़े छोटों की बेइज्जती करते रहे वो सही है।
आप रुको, क्लाइंट का कॉल है ना, तुमसे शाम को आके बात करता हूँ। Hello, good morning sir. Ji, presentation ready.
Sorry sir, Varun ji ना बहुत इंपॉर्टेंट काम में बिजी है, वो आपसे बाद में बात कर लेंगे।
तुम पगला गई हो क्या? तुम्हें पता है किसका कॉल था? बहुत इंपॉर्टेंट क्लाइंट है, बॉस का दोस्त है, मेरी नौकरी जा सकती है यार।
हमें फर्क नहीं पड़ता। अब कोई भी काम तभी होगा जब मम्मी जी हमसे माफी मांगेंगी।
दिमाग खराब हो गया है क्या तुम्हारा? ये क्लाइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, आज ऑफिस में प्रेजेंटेशन है, पूरी टीम की जान सूखी हुई है और तुम्हें माफी की पड़ी हुई है। कीर्ति, मैं शाम को आके तुमसे बात करता हूँ, ठीक है? Hi sir, sorry sir, actually मेरी वाइफ ने फोन काटा था, उसे पता नहीं था कि आपका फोन। जी बताइए।
श्रद्धा बेटा, श्रद्धा, तुमने कीर्ति को कहीं देखा क्या? हमारा मतलब है कि कीर्ति आई है तुम्हारे पास?
नहीं बुआ जी, पर हुआ क्या?
माता रानी, ये तो बहुत ही बड़ा कांड हो गया। कीर्ति
कांड मतलब? अरे रितु चिल्लाती रहेंगी कि बताएंगी भी कि क्या हुआ है?
भाभी, वो कीर्ति सुबह से कहीं नजर नहीं आ रही है। उसका नैना भाभी के साथ बहुत ही बड़ा झगड़ा हुआ था, सुबह से हमने तो उसे नहीं देखा है। कहीं वो घर छोड़ के भाग तो नहीं गई?
कहाँ गई होगी वो?
कीर्ति फोन उठाओ यार।
वरुण बेटा, आप क्यों चिंता कर रहे हैं? ऊपर अपनी बहन के पास गई होंगी, रितु गई है ना पूछने।
मम्मी लेकिन मैं उसे फोन पे फोन कर रहा हूँ, वो फोन ही नहीं उठा रही।
नाराज है ना आपसे, इसीलिए फोन नहीं उठा रही है। श्रद्धा बेटा, कीर्ति आपके पास आई है क्या?
नहीं ताई जी, वो तो ऊपर आई ही नहीं। इनफैक्ट मेरी तो कल से उससे कुछ बात भी नहीं हुई है।
मुझे नहीं पता था कि कीर्ति को इतना बुरा लग जाएगा। मैंने सोचा कि शाम को आके उसे समझा दूंगा, लेकिन वो इतनी नाराज हो गई कि घर छोड़ के चली गई।
हमने अपनी जिंदगी में पहली बार ऐसी लड़की देखी है जो गलती तो खुद करती है मगर जताती ऐसे जैसे हमसे बहुत बड़ा पाप हो गया हो। हमें तो ना ये खानदानी बीमारी लगती है। बड़ी बहन मंडप से भागी थी और छोटी घर से भाग गई।
अरे रितु, आप कुछ बोलने के पहले थोड़ा सोचा करिए।
रितु, हम कीर्ति को ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं ना, सब पहले इतने परेशान हैं और तुम।
मैं तो उसकी किसी दोस्त को भी नहीं जानता ये अंदाजा लगा सकूं कि वो कहाँ जा सकती है। ऐसे घर पे बैठने से कुछ नहीं होगा, मैं खुद ही जाके उसे ढूंढ के लेके आऊं।
अरे वरुण रुकिए, आप कहाँ जाएंगे उन्हें ढूंढने के लिए? अभी इस वक्त कोई अपनी सहेली के घर थोड़ी ना गई होंगी, वो अपने घर गई होंगी। हम सक्षम जी को फोन करके पूछते हैं।
नहीं ताई जी, प्लीज प्लीज पापा को फोन मत कीजिए।
क्यों ना करे? वरुण की हालत नहीं दिख रही आपको? घर में सब परेशान हैं।
ताई जी, अगर पापा को ये पता चल जाए कि कीर्ति कहीं घर से चली गई है, वो बहुत परेशान हो जाएंगे। ऑलरेडी वो हम लोगों को लेकर बहुत चिंता में रहते हैं और ऊपर से ये।
बेटा चिंता तो उन्हें हमारी करनी चाहिए कीर्ति जैसी बेटी देकर।
बस रितु।
भैया हमारा तो मतलब था कि वो घर छोड़कर चली गई तो क्या हम हाथ पे हाथ धरे ऐसे बैठे रहे, उसका इंतजार करें कि मैडम कब वापस आएगी?
भैया अगर कोई ऊंच नीच हो गई ना तो सक्षम जी तो हमारी गर्दन ही पकड़ेंगे। आखिरकार ससुराल से जो भागी है।
कोई ऊंच नीच नहीं होगी, तुम शांत रहो बस।
भैया अब हमें तो शांत कर देंगे, मगर लोग वो शांत नहीं रहेंगे, वो तो बोलते ही रहेंगे।
देखो रितु, लोग क्या कहेंगे मुझे उसकी परवाह नहीं है, मुझे कीर्ति बेटी की चिंता है, वो सही सलामत रहे बस।
ताऊ जी आप फिक्र मत कीजिए, मैं कीर्ति को ढूंढ कर लाती हूँ। सबसे पहले घर पर जाकर चेक करती हूँ, शायद वो वहीं हो।
हाँ बेटा, यही ठीक रहेगा। और हाँ, कीर्ति के मिलते एक फोन जरूर कर देना।
जी ताऊ जी।
बेटा रात बहुत हो गई है, हम भी तुम्हारे साथ चलते हैं।
नहीं पापा जी, अगर सब लोग साथ में जाएंगे तो पापा को शक हो जाएगा कि जरूर कोई गड़बड़ हुई है। आप लोग चिंता मत कीजिए ना, मैं कोशिश करती हूँ उसे ढूंढने की।
किस्मत से टकराती उलझी लकीरों को सुलझाती श्रद्धा की कहानी देखने के लिए अभी अपने टीवी पर लगाइए shemaroo umang.